हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का यूनिट 10 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में बात करेंगे परिवर्तित रोमन संसार के बारे में। इस चैप्टर का आज हम पार्ट 4 पढ़ने वाले हैं। इससे पहले मैं पार्ट 1, 2, 3 करवा चुका हूं, जहां पर हमने पार्ट 1 के अंदर में तीसरी शताब्दी तक रोमन साम्राज्य में हुए विस्तार के बारे में बात किया था कि रोमन साम्राज्य किस प्रकार से अपना विस्तार कर रहा था, इसको हमने डिटेल में डिस्कस किया था। सेकंड पार्ट के अंदर में हमने रोमन साम्राज्य का जो राज्य और प्रशासन व्यवस्था था उसके बारे में डिस्कस किया था कि रोमन साम्राज्य के अंदर में राज्य और प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार से चलता है, किस प्रकार से इसकी नीति थी, ठीक है, इसकी व्यवस्था किस प्रकार की थी, इसके बारे में हमने सेकंड पार्ट के अंदर में डिस्कस किया था। थर्ड पार्ट के अंदर में निम्न वर्ग और दासों की क्या स्थिति रही, किस प्रकार से इनको कंट्रोल किया जाता था, ठीक है, इनकी स्थिति किस प्रकार से थी, इसके बारे में हमने थर्ड पार्ट के अंदर में डिस्कस किया था। फोर्थ पार्ट जो आज का हमारा ये लास्ट पार्ट होने वाला है इस चैप्टर का, जहां पर हम डिस्कस करेंगे कि ईसाई धर्म की स्थापना किस प्रकार से हुई रोमन साम्राज्य के अंदर में, और रोमन साम्राज्य के जो शासक थे उनका इस प्रसार किस प्रकार से किया, ईसाई धर्म का बढ़ोतरी किस प्रकार से हुई, प्रसार किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। चारों जो क्वेश्चन है, जो चारों पार्ट है वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि छोटे छोटे वीडियोस के अंदर हमने चारों पार्ट को कवर किया है। तो मैं रिक्वेस्ट ये करूंगा कि आप चारों पार्ट को देखें एक एक करके, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। और इसका सबसे मेन इंपॉर्टेंट रोल ये है कि जो नया सिलेबस है आपका MA History का, उसके अकॉर्डिंग में ये है कि सारे पार्ट एक दूसरे पार्ट से इंटरलिंक हैं। अगर आप एक भी पार्ट को मिस करते हो, एक भी पार्ट को आप नहीं देखते हो, तो आपको नेक्स्ट पार्ट उतना समझ में नहीं आएगा। तो मैं रिक्वेस्ट ये करूंगा कि पीछे के पार्ट्स को भी जरूर देखें, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। रोमन साम्राज्य के अंदर में जो ईसाई धर्म की स्थापना का मुख्य कारण माना जाता है वो भय को माना जाता है। डर के कारण से रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म की स्थापना हुई। भय किस प्रकार का? भय होता है सत्ता के गंवाने का भय, ठीक है। जैसे कि रोमन साम्राज्य के अंदर में धीरे धीरे जब शासक जो भी थे, सम्राट जो भी थे, उनके खिलाफ विद्रोह होना शुरू हो चुका था। जब विद्रोह हो रहा था तो उनको ये लगा कि कहीं जो ये विद्रोही लोग हैं वो ईसाई धर्म का समर्थन ना मिल जाए, क्योंकि यहाँ पे रोमन साम्राज्य के अंदर में दो तरह गुट में बट गया था लोग। एक गुट ऐसा था जो शासक का सपोर्ट कर रहा था, दूसरा गुट ऐसा जो विद्रोह कर रहा था। तो विद्रोह वाले गुट को, जो क्योंकि ईसाई धर्म था अपने आप में एक बहुत बड़ा एक मतलब आइडियोलॉजी माना जा रहा था उस टाइम पे, एक तरह से रेवोल्यूशन का कार्य कर रहा था, लोगों के अंदर में आइडियोलॉजीज डाल रहा था, विचार डाल रहा था कि किस तरह से क्या पावर्स है आपकी, उसके बारे में समझाने की कोशिश कर रहा था। तो यहाँ पे जो शासक वर्ग था उसको इस चीज का डर लगा, भय लगा कि अगर ये विद्रोही वर्ग को ईसाई धर्म का अगर साथ मिल जाता है तो क्या होगा, हमारी सत्ता चली जाएगी, हम यहाँ पे सत्ता पे आसीन नहीं रह पाएंगे। जिसके कारण से क्या किया उन्होंने कि पूरे रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म की स्थापना करने का फैसला करते हैं और आगे ईसाई धर्म की स्थापना करते हैं। रोमन साम्राज्य के अंदर में जो लोग थे उन्होंने ईसाई धर्म को अपनाना आरंभ कर दिया, क्योंकि जो शासक थे उन्होंने इसको यहाँ पे स्थापना करने की फैसला किया। उसके बाद यहाँ पे जो भी लोग थे उन्होंने भी इसको अपनाया।
तीसरी शताब्दी में यह जो धर्म था रोमन साम्राज्य के अंदर में काफी लोकप्रिय हो गया था। चूंकि यहाँ पे लोकप्रिय होने का मेन रीजन क्या था कि जो ईसाई धर्म का जो आइडियोलॉजी था, जो इनकी विचारधारा थी, मत था, वो प्यार का संदेश के ऊपर में डिपेंड करता था कि यहाँ पे हमें आ, मतलब मैसेज ऑफ लव फैलाना है सभी जगह, ठीक है। उनका जो मैसेज था मेन लोगों के अंदर में आपसी भाईचारा हो, प्यार हो, ये मेन रीजन रहता है जहाँ पे लोग भी जो थे इससे जुड़ते चले जाते हैं, उसको लोग भी इसके जो विचारधारा थे, जो इसकी आइडियोलॉजी थे, उससे इम्पैक्ट करते हैं। और यहाँ पे यही आइडियोलॉजी का फायदा उठाने की कोशिश यहाँ पे जो रोम शासक थे वो करते हैं। वो ये सोचते हैं कि अगर हमने ईसाई धर्म को अपनी तरफ मना मिला लिया तो उसके बाद जो ये विद्रोही हैं वो अपने आप दब जाएंगे, क्योंकि विद्रोही भी कहीं ना कहीं ये देखेंगे कि धर्म का हमें सपोर्ट मिल रहा है तो मतलब हम सही हैं, धर्म हमारे साथ खड़ा है, तो वो इससे हट जाएंगे पीछे और हमारा जो शासन है वो चलता रहेगा। तो इस तरीके से देखा जाता है। ऐसा भी माना जाता है कि रोमन साम्राज्य के अंदर में जो व्यापक स्तर पर ईसाई धर्म का जो स्तर देखोगे वो फैलाव होने लगता है, उसका फैलाव करने का मुख्य कारण बनता है। इसका रीजन ये रहता है कि रोमन साम्राज्य के अंदर में जो ईसाई धर्म के जो स्थापना होता है और जो लोग होते हैं वो बहुत बड़ी मात्रा में जुड़ते चले जाते हैं। इसके कारण से रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म का फैलाव बहुत तेजी से देखा जाता है। रोमन के जो शासक थे उस धर्म का संरक्षण प्रदान करते, ईसाई धर्म को संरक्षण उन्होंने प्रदान किया कि कुछ भी अगर होता है तो we are the responsible for everything, ठीक है, और हम आपको गाइड करेंगे, हम आपको लीड करेंगे, इस तरह का यहाँ पे मोटिव रखा गया। ईसाई धर्म के अंदर में यहाँ पे रोमन साम्राज्य का काफ़ी लोकप्रिय हो चुका था, लोग उससे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहे थे और वहाँ के जो शासक थे उसकी लोकप्रियता को दबाने का भी प्रयास करते हैं। इसका मेन रीज़न ये था कि जो भी शासक थे वो ये सोच रहे थे कि यहाँ पे दो तरह का वर्ग चल रहा है, एक हो गया सम्राट वर्ग जो शासक वर्ग हो गया, ठीक है, दूसरा कि यहाँ पे जो आता है ईसाई धर्म के धर्म वर्ग, ठीक है। तो ये देखते थे कि, कि कहीं ऐसा ना हो कि ये धर्म हमसे ऊंचा उठ जाए, जो शासक वर्ग है, जो रोम का शासन है, जो शासक है, रोम साम्राज्य है, कहीं उससे ऊपर अगर धर्म उठ गया तो शासन को, शासक को इसके अंडर में रहकर कार्य करना पड़ेगा। मतलब अगर धर्म ज्यादा बड़ा है तो जो शासक होगा, जो लीडर होगा, वो धर्म के अंडर में कार्य करेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे डर था जिसके कारण से जो रोम के शासक थे उसने इसकी लोकप्रियता को दबाने का भी प्रयास करते हैं। परंतु रोमन साम्राज्य की जो दमन की नीति होती है उसके बाद भी यहाँ पे देखा जाता है कि तीसरी और चौथी शताब्दी के अंदर में ईसाई धर्म तेजी से फैलता चला जाता है। दमन की नीति का मतलब क्या कि जो रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म फैल रहा था तो शासक के द्वारा उसको दबाने की कोशिश की जाती थी, पर उसके बाद भी यहाँ पे तेजी से इसका प्रचार प्रसार होता है, फैलता चला जाता है। यहाँ पे जब आप बात करते हो कॉन्स्टेंटाइन का जो शासनकाल आता है, वहाँ पे ईसाई धर्म रोमन साम्राज्य के में बिना रुकावट का विस्तार करता है और आगे की ओर अग्रसर होता हुआ चला जाता है। उसने सहिष्णुता का आदेश जारी किया तथा ईसाइयों को प्रताड़न को समाप्त किया। जो ईसाई के प्रति प्रताड़न की व्यवस्था थी, जहाँ पे ईसाइयों को टॉर्चर किया जाता था, उसको यहाँ पे समाप्त करने का ऐलान किया जाता है। उनकी घोषणा के बाद यहाँ पे देखा जाता है कि रोमन साम्राज्य के अंदर में जो ईसाई धर्म का प्रभाव था वो काफी ज्यादा बढ़ गया और चौथी शताब्दी के अंत तक में यह साम्राज्य का प्रमुख धर्म बनता चला जाता है और प्रमुख धर्म बन जाता है।
कंस्टेंटाइन का जो टाइम पीरियड अगर आप देखोगे तो रोमन साम्राज्य का पहला शासक था जिसने ईसाई धर्म को ग्रहण किया। इससे पहले जो शासक थे उन्होंने रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म की तो स्थापना करी थी, पर खुद वो रोमन साम्राज्य के अंदर में शासक होते हुए भी उन्होंने ईसाई धर्म को अपनाया नहीं था। पर यहाँ पे जो कंस्टेंटाइन का जो टाइम पीरियड आता है टेंटाइन का, यहाँ पर उसके द्वारा रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म को अपनाया भी जाता है, वो रोमन साम्राज्य का ईसाई धर्म को मानता भी है। इसी प्रकार तीन सौ बानवे ईसा में थियोडोसियस को अगर आप बात करोगे, आदेश जारी किया जाता है जिसमें ईसाई धर्म को संप्रदाय और राजधर्म बना दिया जाता है तथा मूर्ति पूजा को कानूनी विरुद्ध कर दिया जाता है। इससे पहले कुछ ऐसे लोग भी थे जिनका अलग धर्म था, जो मूर्ति पूजा में बिलीव करते थे, तो यहाँ पर उसके ऊपर रोक लगा दिया जाता है, उसके विरुद्ध कानून बनाए जाते हैं और ईसाई धर्म को संप्रदाय और राजधर्म बना दिया जाता है। पूरे राज्य के लिए सबसे इंपॉर्टेंट धर्म के तौर पर उसको स्थापित किया जाता है, ठीक है, राजा के द्वारा। तो ये तीन सौ बानवे के अंदर में एक अलग से कानून लाकर ये चीज़ें की जाती हैं। तो इस प्रकार से रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म की स्थापना होती है और ईसाई धर्म का प्रसार किया जाता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन एंड होता है। अगर किसी भी व्यूअर्स को, किसी भी स्टूडेंट को किसी तरह का कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर में रेज कर सकते हो। अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हो तो आप कमेंट करना, आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप का मैं वहाँ पे लिंक दे दूंगा डायरेक्टली, जहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए, जो ऊपर में जितने भी आपने देखा जो पार्ट्स हैं, पार्ट वन टू थ्री फोर, किसी का भी नोट्स चाहिए तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, ब्लॉगर पे जा सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है ब्लॉगर का, गूगल ब्लॉगर का, वहाँ पे जाकर आप देख सकते हो। वहाँ पे सारा आपका जो पोस्ट है डाला हुआ है, तो वहाँ से आप नोट्स के तौर पर उनका यूज़ कर सकते हो। टेलीग्राम पर भी ब्लॉगर का आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए डायरेक्टली, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी आप डायरेक्टली जाकर ब्लॉगर पे देख सकते हैं। तो ये वीडियो यहाँ पे एंड होती है, बट आप सभी व्यूवर्स से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि आप हमारे चैनल The E Nub और नब इन्फो को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके एक एक सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। सब्सक्राइब करते समय बस इस बात का ध्यान रखें कि जब आप इस चैप्टर को पढ़ रहे हो, वीडियो को देख रहे हो, तो क्या आपके लिए वीडियो वैल्यूएबल थी, क्या आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लगी? अगर आंसर हाँ है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आपके एक एक सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आगे के लिए और अच्छे से तैयारी कर पाते हैं। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.